नमस्कार दोस्तों और बड़ों को प्रणाम। कैसे हैं आप सब? माता रानी की कृपा बनी रहे, सभी स्वस्थ रहे, सुखी रहे, संपन्न रहे, यही कामना लेके मैं आज का वीडियो शुरू करती हूँ। दोस्तों, पुराना साल यानी कि 2022 जाने वाला है दो तीन दिनों के अंदर और 2023 आने वाला है। तो नए साल में हम अपने पर्स में कुछ ऐसे चीज़ें रखें जिससे हमारा पूरा साल पैसों से भरा रहे, लक्ष्मी का आगमन होता रहे। तो आज हम जानेंगे कि इस नए साल में पर्स में हम वो क्या चीज़ें रखें जिससे माँ लक्ष्मी की कृपा पूरे साल बरसती रहे। क्यों ना हम 2023 को अपने तरीके से ढेरों खुशियाँ ज़िंदगी में लाएं और अपनी ज़िंदगी को बेहतर और खुशहाल बनाएं। इससे पहले आप जाने मैं कौन, मैं नीतू। मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए जानते हैं कि इस नए साल में यानी कि 2023 में हम अपने पर्स में ऐसा क्या चीज़ रखें जिससे माँ लक्ष्मी का सदैव निवास हमारे घर पर रहे। आप इनमें से कोई भी चीज़ रख सकते हैं अगर आपकी पर्स जितनी बड़ी हो, चाहे वो जेंट्स हो चाहे लेडीज़ हो, दोनों रख सकते हैं। और इसे रखने से हमेशा पर्स आपका पैसों से भरा रहेगा, सालों भर आपके घर पैसे आते रहेंगे। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले तो आप नए साल के दिन आप एक पीपल का पत्ता जरूर रखिएगा। पर्स में सदैव एक पीपल का पत्ता रखना चाहिए। कहते हैं कि पीपल के पत्ते में सभी देवी देवताओं का वास होता है, खास तौर पे विष्णु भगवान जी और माँ लक्ष्मी की सदैव निवास करते हैं। तो हमें सबसे पहले एक पीपल का पत्ता लेना है, उसे अच्छे से साफ करके उसमें श्री सिंदूर से आपको श्री लिखना है और अपने पर्स में रख देना है। पीपल का पत्ता सूख जाए तो आप उसे चेंज करते रहें, फिर नया पत्ता ले उसमें श्री लिख करके अपने पर्स में रखें। इसे रखने से आपके पर्स कभी खाली नहीं रहेंगे, पर्स में हमेशा आपके पैसे आते रहेंगे। दूसरा चीज़ है चावल। नए साल के दिन आप पहले दिन चावल के कुछ दाने अपने पर्स में जरूर रखें।
इसे रखने से धन में काफ़ी वृद्धि होती है और आपका पर्स हमेशा सालों भर भरा रहेगा। माता लक्ष्मी आपके घर नित्य निवास करेंगी और पूरे साल आपके घर में जमकर धन ही धन आएँगे और आपका घर से जितनी भी परेशानियाँ हैं धन को लेके वो दूर हो जाएगी। तीसरा चीज़ क्या है? तीसरा चीज़ होता है कौड़ी। कौड़ी ऐसे तो हमेशा सलाह दी जाती है कि कौड़ी को हमेशा पर्स में रखना चाहिए, लेकिन जब आप नए साल की शुरुआत कर रहे हैं, आपने पहले से रखा है, तो उसे नए साल के दिन आप उसे धो करके और उसे गंगा जल से धो लें और उसमें पूजा करके सिंदूर लगा करके उस कौड़ी को अपने पर्स में किसी लाल कपड़े में बांध कर भी रख सकते हैं, उसे रखें। ये माँ लक्ष्मी का प्रतीक होता है। माँ लक्ष्मी का बेहद प्रिय वस्तु है कौड़ी। तो आप इसे अपने तिजोरी में भी रख सकते हैं, अपने पर्स में भी रख सकते हैं। इसे रखने से माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है। चौथा चीज़ है कमल का बीज, जिसे कमल गट्टा भी कहते हैं। नए साल में आप पर्स में कमल के बीज को जरूर रखें। उसे लाल कपड़े में बांधकर आप पर्स में रखें। तीन रखें, पांच रखें, जोड़े में मत रखें, एक रखें, तीन रखें, पांच रखें, इस तरह से रखें। इसे रखने से कहते हैं कि धर्मशास्त्र के अनुसार ये मान्यता है कि इसे रखने से माँ माता बहुत प्रसन्न होती है, माँ लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है, क्योंकि माँ लक्ष्मी कमल पे विराजमान रहती हैं। इसलिए पर्स में अगर आप कमल का बीज रख रहे हैं तो समझिए कि माँ लक्ष्मी आपके पर्स में निवास करेंगी और आपके पर्स में पैसे टिकेंगे और पैसे आएंगे। पांचवा चीज़, आप अपने पर्स में श्री यंत्र भी रख सकते हैं। कहते हैं कि श्री यंत्र को पर्स में रखने से माँ लक्ष्मी कहीं नहीं जाती, आपके पर्स में ही विराजमान रहती हैं। चाहे आप अपने पर्स में रख सकते हैं, चाहे तिजोरी में रख सकते हैं। कहते हैं कि अगर आप पर्स में श्री यंत्र को रखते हैं तो आपकी ज़िंदगी में सकारात्मकता आती रहती है। इसके अलावा यह भी मान्यता है कि अगर आप श्री यंत्र को पर्स में रखते हैं तो इससे माँ लक्ष्मी विवश होकर के आपके पर्स में ही विराजमान रहती है और कहीं नहीं जाती हैं। तो आप नए साल में अपने पर्स में इन सब वस्तुओं में से कोई भी वस्तु आप रख सकते हैं। आप चाहें तो हल्दी का टुकड़ा भी रख सकते हैं। आप चाहें तो एक हल्दी का टुकड़ा भी रख सकते हैं। हल्दी का टुकड़ा गुरु यानी कि विष्णु जी और माँ लक्ष्मी का प्रतीक है, तो आप उसे भी रख सकते हैं। इसे रखने से पर्स आपका सदैव पैसों से भरा रहेगा। इन सब चीज़ों को नए साल में ज़रूर रखें अपने पर्स में और पूरे साल माँ लक्ष्मी की कृपा पाते रहें। जय श्री राम।